सभी को नमस्कार। कालिदास विरचित मेघदूत के प्रथम पाँच पद्यों पर विचार करते हुए हमने मेघदूत को आगमिक और नैगमिक इन दो दृष्टियों का समन्वय करने वाली रचना के रूप में पहचानने का प्रयास किया। दो दृष्टियाँ निरंतर मेघदूत में प्रतिपद्य गुथी हुई हैं, यह भी हमने बात की। विषय निष्ठता हो सकती है और विषय निष्ठता हो सकती है, सब्जेक्टिविटी हो सकती है, ऑब्जेक्टिविटी हो सकती है, यक्ष की दृष्टि हो सकती है, कवि की दृष्टि हो सकती है। ये समानांतर एक दूसरे के साथ साथ चलती हैं और संगम भी करती हैं। उसी तरह से आगम और निगम की दो धाराएँ मेघदूत में प्रवहमाण हैं और संगम भी वे रचती हैं। आगम क्या है और निगम क्या है, इस पर किंचित विचार करते हुए मेघदूत के अगले कुछ पद्यों पर बात करेंगे। अनादिकाल से भारत में ज्ञान की दो धाराएँ निरंतर विकसित होती आई हैं, प्रवाह उनका बना रहा है। तो ज्ञान के प्रवाह को भी हमारे आचार्यों ने, अभिनव गुप्त आदि आचार्यों ने दो कोटियों में विभाजित किया है। एक कूटस्थ प्रवाह है और एक सतत प्रवाह है। नित्यता ज्ञान की दो प्रकार से परिभाषित की गई, एक कूटस्थ नित्यता और एक प्रवाह नित्यता। शाश्वत तत्वों की जहाँ बात की जाती है वहाँ कूटस्थ नित्यता होती है ज्ञान में, और जहाँ सतत विकास उनका ज्ञान की अवधारणाओं का बताया जाता है वहाँ प्रवाह नित्यता होती है। ज्ञान की परंपरा में प्रवाह नित्यता और कूटस्थ नित्यता दोनों बनी रही हमारे देश की ज्ञान मीमांसा में। उसी तरह से आगम परंपरा और निगम परंपरा भी बनी रही। कहीं इनमें यदि विरोध भी आपाततः प्रतीत हुआ तो हमारे महाकवियों ने, संतों ने और दार्शनिकों ने, चिंतकों ने उस विरोध का परिहार और समन्वय करने का यत्न किया। नाना पुराण निगमागम सम्मतम यत तुलसीदास रामचरित मानस के आरंभिक श्लोकों में कहते हैं। तो निगम सम्मत भी हो और आगम सम्मत भी हो और दोनों का समन्वय जिसमें हो सके, ऐसी रचना मैं करूँगा, ऐसी प्रतिज्ञा आरंभ में ही वे करते हैं। कालिदास भी यही करते हैं। वे अपनी सातों रचनाओं में ऋतु संहार एक अर्थ में यदि छोड़ भी दें, सृष्टि यज्ञ ऋतुचक्र का परिवर्तन के माध्यम से उसमें प्रतिपादित है यद्यपि, पर शेष छह रचनाओं में आगमिक और नैगमिक परंपराओं का समन्वय वे करते हैं। कूटस्थ नित्यता और प्रवाह नित्यता दोनों का समागम भी वे रचते हैं। तो यह निगम क्या और आगम क्या, उसके पश्चात इनका समन्वय कैसे हो सकता है, इस पर चर्चा करते हुए हम सबसे पहले निगम पर बात करेंगे। निगम मुख्य रूप से ज्ञान परंपरा में निगम का अर्थ भारत में हमारी परंपरा में वेद लिया जाता है। वणिक पथो परम वेदो निगम, ऐसा अमरकोश में पर्याय बताते हुए कहा है। वेदो निगमो नागरो वणिक, यह तृतीय अध्याय में अमरकोश में, तृतीय कांड में अमरकोश में आता है। श्रुति भी इसी को कहते हैं, आमनाय भी इसी को कहते हैं, त्रयी भी इसी का पर्याय कहा गया। निगमन की प्रणाली का उपयोग जिसमें किया जाए, जिस ज्ञान मीमांसा में, वह निगम है। गमयन्ति मंत्रार्थान ज्ञापयन्ति इति निगमा। मंत्रार्थों का निगमन किया जाए, रिडक्शन किया जाता है, तो वह निगम हो जाता है। मूल पाठ से ही सीधे अर्थ निकाल करके तदनुव्याख्या किया तदनुव्याख्या की जाए। श्रुति परंपरा से जो ज्ञान प्राप्त हुआ है, साक्षात्कार जिसका ऋषियों ने किया, वह श्रुति परंपरा है ज्ञान की, और उसी की व्याख्या मूल शब्दों से की जाए, मूल शब्दों को आधार बनाकर की जाए, तो यह निगम और निगमन की विधि का प्रयोग होता है। दुर्गाचार्य ने मूल पाठ से जो अर्थ निकाला जाता है, उसी को निगम और निगमन निगमन के द्वारा प्राप्त अर्थ कहा गया है। इसके समानांतर ज्ञान की दूसरी जो प्रणाली है और धारा है, वह आगम की है। तो निगम आभ्यंतर कृति के भीतर, कृति के भीतर भीतर रहते हुए अर्थ निकाला गया, और आगम जो आगम हुआ है, किसी परंपरा से आया है, जो जोड़ा गया है उसमें, उस ज्ञान प्रवाह को बताता है। आगतम पंचवक्त्रात्तु गतम च गिरिजानने मतम च वासुदेवस्य तदागम मुच्यते। पंचवक्त्र या शिव के मुख से निकला हुआ है, गिरिजा ने जिसको सुना है, उससे जिसकी परंपरा चली है, वासुदेव का ऐसा मत आगम कहा जाता है। यह एक परंपरा में आगम का लक्षण है और षड लक्षणी बताई जाती है परंपरा में, सृष्टि प्रलय देवार्चन साधन, पुरश्चरण, ध्यान योग, चारों प्रकार के ध्यान योग, ये जिसमें बताए जाएँ। सृष्टिश्च प्रलयश्चैव देवतानां तथार्चनम साधनम चैव सर्वेषां पुरश्चरणमेव च ध्यान योग। ये षड्विध आगम के प्रकार बताए गए। इसलिए आगम में बाहुल्य हो जाता है, प्रकार बाहुल्य हो जाता है, साधना पद्धतियाँ बहुत हो जाती हैं और आगम भी अनेक हो जाते हैं। शैवागम, वैष्णवागम, पांचरात्रागम, तीन धाराएँ तो आगम की प्रसिद्ध हैं ही और अनेक आगम हरेक के अंतर्गत प्रसिद्ध हुए ग्रंथ लिखे गए। कालिदास को इसका बोध था बोध था आगमों के वैविध्य का और ज्ञान का जो सतत प्रवाह उनके द्वारा विकसित होता रहा उसका। तो बहुधा प्यागमेर्भिन्ना पंथान सिद्धि हेतवः त्वय्येव निपतन्त्योघा जाह्नवीया इवार्णवे। रघुवंश में विष्णु के स्तवन में देवताओं के मुख से कहलाया गया कि आगमों से जो भिन्न भिन्न पंथ हैं, सभी सिद्धि की ओर ले जाते हैं और तुम्ही में वे संगम कराते हैं, जैसे जाह्नवी की अलग अलग धाराएँ सागर में ही सब जाकर के मिलती हैं। आगम जो फिर प्राप्त किया जाए, स्वप्रयास से प्राप्त किया जाए परंपरा को तो आगम हो जाता है। गुरु शिष्य परंपरा में यह आगम चलता है। गुरु के मुख से सुनकर के अर्जित किया जाए, प्राप्त किया जाए तो जो संप्रदाय है, सम्यक प्रदान गुरु के द्वारा गुरु शिष्य परंपरा का सतत होना, सातत्य होना, इसमें आगम विश्रांत होता है। और कालिदास ने यह भी लिखा, आकार सदृश प्रज्ञ प्रज्ञया सदृश आगम और आगम ही सदृशारंभ। प्रज्ञा उसकी वैसी ही सुंदर थी, निपुण था प्रज्ञा में, जैसा उसका सुंदर आकार था, और उसी के अनुसार उसका आगम, अधिगत जो ज्ञान हुआ है। अधिगम की प्रणाली बाहर से ग्रहण करके उसका संचय करने की प्रणाली और उसका निगमन करके निष्कृष्ट अर्थ निकालने की प्रणाली, ये दोनों ज्ञान की परंपराएँ हैं। एक श्रुति परंपरा में, वेद की परंपरा में विशेष रूप से व्यवहृत हुई, दूसरी गुरु शिष्य परंपरा में, संप्रदायों में विशेष रूप से व्यवहृत हुई और आगम परंपरा उससे विकसित हुई। किस प्रकार से ये निगम और आगम परंपराएँ अपने व्यापक रूप में मेघदूत में संक्रांत हुई हैं। मेघदूत का अध्ययन करते हुए टीकाकारों ने भी और आधुनिक अध्येताओं में वासुदेव शरण अग्रवाल ने भी इस तथ्य को स्वीकार किया है। पाँच श्लोकों में यक्ष के चरित्र का वर्णन है और विषय निष्ठता उसमें अधिक है कि यक्ष की गाथा का आरंभ कवि कर रहे हैं और आठ महीने उसने किसी प्रकार रामगिरी पर बिता दिए, फिर एक दिन बादल को पहाड़ के ऊपर टिका हुआ देखा तो उसके मन में आया कि इसको मैं दूत बनाकर अपनी प्रिया के पास भेज दूँ। यह चार श्लोकों में कह करके फिर कवि सामने आ जाते हैं अपने समय के रसिकों को, पाठकों को संबोधित करते हुए कि धुआँ, आग, हवा और पानी का मिश्रण बादल कहाँ और कहाँ पटुकरण दूतों के द्वारा, प्राणियों के द्वारा प्रापणीय संदेश। इस बात की गणना न करते हुए, इस बात की परवाह न करते हुए गुह्यक ने उससे याचना की। तो गुह्यक का भी प्रयोग किया है जो यक्षों की विशिष्ट कोटि है और याचना में भी यक्ष को दीन बताया है। दोनों ही बातें, क्योंकि काम आर्त बना देता है मनुष्य को। काम का भी द्विविध स्वरूप है, एक महनीय अर्थ में काम और एक सीमित अर्थ में काम। कवि दोनों ही अर्थों को सूचित करना चाहते हैं। तो उस काम से भर करके ऊंचाई तक पहुँचने की कामना जो यक्ष की है कि इस बादल को अलका तक जाना है और शिव तक पहुँचना है, यह भी काम या कामना है। और कामना जो प्रिया के लिए चिंता है, उस पर संदेश उस तक पहुँचाने की जो इच्छा है, वह भी काम है। इतनी बात पाँच पद्यों में बता करके यक्ष का संदेश छठे पद्य से आरंभ करते हैं। जातम वंशे भुवन विदिते पुष्करावर्तकानां जानामि त्वां प्रकृतिपुरुषं कामरूपं मघोनः तेनार्थित्वं त्वयि विधिवशात् दूरबन्धुर्गतोऽहं याच्या मोघा वरमधिगुणे नाधमा लब्ध कामा। भुवन विदित पुष्करावर्तक मेघों के वंश में उत्पन्न हुए तुमको मैं मघोनः इंद्र का प्रकृति पुरुषम प्रधान पुरुष जानामि जानता हूँ। बहुत सारा विज्ञान, सृष्टि विज्ञान, मेघों का स्वरूप जो पुराणों में, आगम परंपराओं में बताया गया है, पुराण भी आगमों के अंतर्गत ही आते हैं। और जो षड लक्षणी बताई गई है आगमों की, पुराणों में सृष्टि और प्रलय इत्यादि उन लक्षणों का अनुवर्तन किया गया है। तो यह जो पुराणों में मेघों का लक्षण और प्रकार बताए गए, सृष्टि विज्ञान बताया गया है वराह मिहिर आदि की बृहत संहिता में, उस सबको कालिदास ने यहाँ समेट लिया है। पुष्कर और आवर्तक विशेष कोटि के मेघ हैं।
और प्रलय के समय पुष्कर और आवर्तक बरसते हैं, यह भी सृष्टि प्रक्रिया बताते हुए कहा गया। सबसे श्रेष्ठ मेघ ये बताए गए हैं, इसलिए जिससे कुछ काम करवाना हो उसकी प्रशंसा करना चाहिए। तो मुझे तो लगता है कि तुम पुष्कर और आवर्तक मेघों के वंश में ही उत्पन्न हुए हो। ऐसा उसकी प्रशंसा करते हुए कहता है, और भी अधिक प्रशंसा करते हुए कहता है कि इंद्र के तुम प्रधान पुरुष हो, कामरूप स्वेच्छानुसार रूप बनाने वाले तुम हो। ये दोनों ही स्तर सृष्टि के कालिदास यहाँ बताते हैं। एक तो भौतिक रूप है मेघ का, कि मेघ, मेघों की अनेक कोटियाँ हैं, उन्हीं में से एक कोटि मेघ की है और उसका रूप बदलता रहता है, हवा टकराती है तो कई कई रूपों में बादल प्रकट होता है, कभी हाथी जैसा दिखता है, कभी ऊँट जैसा दिखता है, कभी पहाड़ जैसा दिखता है। कालिदास ने भी विविध रूप उसके इसी तरह से वर्णन उनका किया ही है। और एक उसमें जो चैतन्य है, उसके कारण जो चैतन्य सर्वत्र व्याप्त है सृष्टि में, उसके द्वारा जो सृष्टि में लीला चल रही है, उसमें एक कामरूप पुरुष है जो कि प्रधान पुरुष है, ईश्वर का भी, उसकी लीला यहाँ चल रही है, उसका भी संकेत यहाँ। तो द्विविध दृष्टियाँ और दोनों ही स्तर सृष्टि के आदि भौतिक और आदि दैविक बताते हैं कालिदास। तो ऐसा तुमको मैं उस महान वंश में उत्पन्न हुआ, इंद्र का प्रधान पुरुष और स्वेच्छानुसार कहीं भी गमन करने वाला, कोई सा भी रूप बनाने वाला, मैं तुमको जान रहा हूँ, समझ रहा हूँ, इसलिए तेनार्थित्वं त्वयि विधिवशात् दूर बंधुर्गतोहम दूरे बंधुर्यस्य अथवा दूरात बंधोः यह, दोनों ही तरह से विग्रह किया जा सकता है और दोनों ही अर्थ अभीष्ट भी कालिदास को यहाँ है। अपने बंधु से बिछड़ गया मैं और बंधु जिसका बिछड़ गया है उससे, ऐसा मैं। दोनों ही बातें, क्योंकि यक्षिणी की भी बात कह रहा है और मैं यक्षिणी से बिछड़ गया ऐसा तो कह ही रहा है, और यक्षिणी मुझसे बिछड़ गई यह भी कह रहा है। तो मेरा बंधु बिछड़ गया मुझसे और मैं अपने बंधु से बिछड़ गया। संपूर्ण कालिदास वांग्मय में जहां तक मुझे अपने अध्ययन से उपस्थित है, दो ही स्थलों पर दाम्पत्य संबंधों के लिए बंधु शब्द का प्रयोग कालिदास ने किया। एक तो राम और सीता के संबंध को परिभाषित करने के लिए कहा कि बंधु हैं वे। वैदेही बंधोर हृदयम विदद्रे, क्या कालिदास कहते हैं रघुवंश में, निर्वासित कर दिया हृदय पर पत्थर रखकर सीता को, लेकिन फिर कहते हैं कि वैदेही के बंधु का हृदय टूट गया था।
फिर कौली न भीते न ग्रहान निरस्ता न तेन वैदेह सुता मनस्ता। कौलीन जो लोकापवाद है, उसके कारण निर्वासित तो कर दिया, लेकिन मन से निर्वासित नहीं कर सकते थे। वैदेही के बंधु थे और वैदेही उनकी बंधु थी। ऐसा बांधव्य संबंध का प्रतिपादन दंपति के लिए कालिदास करते हैं, रघुवंश में और यहाँ भी करते हैं। यह तो दाम्पत्य का रहस्य इसमें से निकलता है। दोनों जब एक दूसरे के बंधु बन जाते हैं, उसी में दाम्पत्य की सिद्धि है। यह भी धर्मसम्मत स्वरूप दाम्पत्य का बताते हैं। तो बंधु मेरा बिछड़ गया है और जो मैं बंधु से बिछड़ गया हूँ, ऐसा दूर बंधु मैं अर्थी तुम्हारा बन गया हूँ, अर्थित्व को प्राप्त हो गया, याचक तुम्हारे सामने बन गया। इतना तो कहता ही है। तो दैन्य भी, तो मनस्विता भी, दोनों बातें एक साथ कवि यक्ष के द्वारा घाटित करते हैं। जहाँ यक्ष दीन होने लगता है वो उसको संभाल संभाल लेते हैं और अर्थांतर न्यास के द्वारा साधारणीकरण, सामान्य सामान्यीकरण कर देते हैं विशेष का। उसको जस्टिफिकेशन करने के लिए अर्थांतर न्यास बार बार लाते हैं, इसलिए द्विविध दृष्टियाँ हो जाती हैं। यक्ष कहीं दीन बन रहा है तो अर्थांतर न्यास के द्वारा कालिदास उसको संभालते हैं। याच्या मोघा वरम अधिगुणे नाथ में लब्ध कामा। अधिगुण व्यक्ति के सामने हाथ पसारना, हाथ फैलाना अधिक उचित है। अधम व्यक्ति के सामने याचना करना उचित नहीं, भले ही वह याच, भले ही वह याचा, याचना सफल हो जाए। ऐसा तो यह जो द्विविध स्वरूप, द्विविध काम और आगमिक और नैगमिक दोनों दृष्टियाँ मेघदूत में है, वह इस पद्य में भी कहीं न कहीं संक्रांत हम देखते हैं। वल्लभदेव ने काम रूपम के दो अर्थ अपनी टीका में किए हैं। कामरूप, काम सदृश रूप वाला, काम इव रूपम यस्य। बादल सुंदर दिखाई पड़ रहा है, सृष्टि में सौंदर्य व्याप्त है। आषाढ़ के प्रथम दिवस पर बादल आया, तपती हुई गर्मी के बाद तो बहुत सुंदर दिखता है, इसलिए कामरूप या सुंदर कहा यह भी उचित है। मनोज्ञम स्वेच्छा रूपम वा, अथवा स्वेच्छा से जो अपना रूप बदल सकता है, दोनों ही अर्थ अभीष्ट हैं कालिदास को। और मेघ का जो चैतन्य स्वरूप है, चैतन्यमय स्वरूप है, जो चैतन्य उसके भीतर व्याप्त है, उसमें सृष्टि पुरुष जिस तरह से लीला कर रहा है, उसका वर्णन तो बार बार करते ही हैं। पुष्प मेघी कृतात्मा उसको कह देते हैं। तुम फूलों की वर्षा करने वाले मेघ बन जाना, जहाँ तुम देवगिरी पर कार्तिकेय के मंदिर के ऊपर पहुंचोगे तो बारिश के बहाने फूल उनके ऊपर वर्षा, फूलों की वर्षा कर देना। तो पुष्प मेघ, यह एक शब्द ही उन्होंने गढ़ा। बहुत सारे शब्द कालिदास ने।
लगभग शताधिक शब्द नए गढ़े मेघदूत में। तो पुष्पमेघ एक कोटि मेघ की, फिर धर्मशास्त्र के, शास्त्र के कुछ ग्रंथों में परिभाषित किया, वो सब कालिदास के बाद के ग्रंथ हैं। और कालिदास शास्त्र परंपरा को नया कर देते हैं, शास्त्र अपने आप को रिवाइज करता है, नवीन करता है मेघदूत आदि कालिदास के ग्रंथों के आधार पर। तो पुष्पमेघ को परिभाषित किया बाद के शास्त्र ग्रंथों में कि एक पुष्पमेघ भी होता है जो पुष्पवृष्टि करता है या उसकी बूंदें ही फूल की तरह लगती हैं देह पर जब वे गिरती हैं, तो इसलिए उसको पुष्पमेघ कहते हैं। और कहीं पर विष्णु के चरण वामन के विराट रूप में उठाए हुए चरण की तरह उसको बता देते हैं। कहीं पर गत्वा सद्य कलभ तनुताम, हाथी के बच्चे जैसा हो जाएगा वह, ऐसी कल्पना करते हैं। कहीं ऐरावत की तरह होगा, ऐसी कल्पना करते हैं। ये जो प्रकृति पुरुष कहा है, प्रकृति और पुरुष दोनों की लीला हो रही है, यह तो संकेत कर ही रहे हैं। प्रधान पुरुष इसका मुख्य अर्थ है, प्रकृति शब्द यहाँ प्रधान के अर्थ में है। यक्ष मेघ को प्रसन्न करना चाह रहा है, इस दृष्टि से उसको प्रकृति पुरुष कह रहा है। पूर्ण सरस्वती अपनी व्याख्या में कहते हैं कि चूँकि आप इंद्र के प्रधान पुरुष हैं, यक्ष कह रहा है, इसलिए इंद्र तक का वैभव, सामर्थ्य सब आपके अधीन है। क्योंकि जो प्रधान पुरुष होता है, जो प्रधान सेवक है, उसी से प्रभु की महिमा बनी रहती है, उसके अधीन एक तरह से रहती है। क्योंकि जगत की सारी सृष्टि तो मेघ की वर्षा के अधीन है और इंद्र के साम्राज्य की जो स्थिति है, मर्यादा है, वह भी वृष्टि के अधीन है। इसलिए है मेघ, तुम धन्य हो जो कि वृष्टि के द्वारा सृष्टि चक्र के प्रवर्तन को जारी रखते हो और इंद्र की भी सारी मर्यादा, ऐश्वर्य और गरिमा तुम्हारे कारण है। ऐसा यक्ष सूचित कर रहा है। कामरूपम का अर्थ पूर्ण सरस्वती ने अनिमाद्यष्टि सिद्धि संपन्नम यह भी किया है और विचारणीय अर्थ है, क्योंकि कामरूप जो है उसको अणिमा, महिमा, लघिमा, अनुरूप हो जाना, विराट रूप हो जाना, ये सिद्धियाँ उसके पास हैं, यह संकेत हो जाता है जो अष्ट सिद्धियाँ हैं। अणिमा, महिमा चैव लघिमा गरिमा तथा प्राप्ति प्राकाम्य मेषित्वम वशित्वम चाष्ट सिद्धयः। ये जो सिद्धियाँ यह भी तंत्र और आगम के ग्रंथों में वर्णित हैं, उनका संकेत कालिदास कामरूपम त्वाम जानामि ऐसा कहकर यहाँ कर रहे हैं, ऐसा पूर्ण सरस्वती की व्याख्या है। यह छठा पद्य हुआ। अगले अगले पद्य में पद्य में यक्ष कहता है, संतप्तानां त्वमसि शरणम तत्पयोद प्रियायाः संदेशम में हर धनपति क्रोध विश्लेषितस्य गंतव्याते वसतिरलका नाम यक्षेश्वराणां बाह्योद्यानस्थित हर शिरश्चंद्रिका धौत हर्म्या। हे पयोद, हे मेघ, अब यहाँ मेघ को पयोद कहा है, कहीं पर जीमूत कहते हैं, कहीं पर बलाहक कहते हैं। तो पयोदाती पयोदा है, दानशीलता उसकी बताने के लिए पयोद कहते हैं। हे पयोद, तुम संतप्तानाम शरणम असि, तुम संतप्तों को शरण देने वाले हो। मैं भी तो संतप्त हूँ, मैं विरह से संतप्त हूँ। जो निदाघ से संतप्त हैं उनके भी तुम शरण बनते हो, इसलिए तुम संतप्तों के शरण देने वाले हो। तत् इसलिए मैं संदेशम हर, मेरा संदेश तुम ले जाओ, प्रियायाह प्रिया तक मेरा संदेश तुम ले जाओ। कैसा मैं हूं कि धनपति क्रोध विश्लेषितस्य, धनपति के क्रोध से विश्लेषित मैं हो गया। निजंत का प्रयोग करते हैं, विश्लिष्ट मैं हूं ऐसा नहीं कहते हैं। बिछुड़ा दिया गया है, बिछो मेरा करा दिया, धनपति के क्रोध के द्वारा करा दिया गया। अपनी इच्छा से मैंने कभी प्रिया को नहीं छोड़ा। यह प्रेम के अनन्य भाव को बताता है। और विश्लिष्ट नहीं हूं, विश्लेषित हो गया हूं, विश्लिष्ट करा दिया गया हूं, इस अर्थ में यक्ष कहता है। गंतव्याते वसति अलका नाम यक्षेश्वराणाम, यक्षेश्वरों की बस्ती अलका तक तुमको जाना है। बाह्योद्यान स्थित हर शिरश चंद्रिका धौत हर्म्या, जिसके बाह्योद्यान में शंकर के माथे से फूटती हुई चांदनी उजास भरती रहती है, उसको धोती रहती है। चांदनी का प्रवाह पानी की तरह जैसे उसको धो रहा है। बाह्य उद्यान में, बाहरी उद्यान में, अलका के बाहर बगीचा है, उसका भी वर्णन उत्तर मेघ में किया है। उस बगीचे को शंकर के माथे से फूट फूटती चांदनी जो है उस बगीचे में फैलती है और उसके हर्मियों को, उसके ऊंचे ऊंचे भवनों को उजला उजला कर देती है, धो जैसा धो देती है। उत्प्रेक्षा ऐसी कल्पना करते हैं। तो ऐसी अलका नगरी तक तुमको जाना है। वह यक्षेश्वरों की बस्ती है। महात्म्य ऐश्वर्य उस अलका नगरी का बताते हैं कि किसी मामूली जगह पर, छोटी मोटी जगह पर हम नहीं तुमको भेजना चाह रहे हैं। ऐसी महिमामय नगरी में हम तुमको भेज रहे हैं जहाँ यक्षेश्वर विराजते हैं और जिसके बाह्य उद्यान में शंकर स्वयं निवास करते हैं। उसी के बाहर तो कैलाश है, उस कैलाश में शंकर निवास करते हैं और उनके माथे से फूटती हुई जो चांदनी है, ज्योत्सना है, वह उसके भवनों की छतों तक पहुंचती है। वे भवन उजास से भरे हुए उजले उजले दिखते हैं।
कैलाश से लगी हुई है अलका नगरी। भौगोलिक स्थिति तो बताई, भूगोल इसमें पूरा समाया हुआ है। अलका कोई नगरी रही है और कैलाश के निकट है, यह कालिदास बताते हैं। कैलाश पर शंकर हैं। अलका के भवन इतने ऊँचे ऊँचे हैं कि शंकर के मस्तक पर विराजमान चंद्रमा से जो चांदनी फूटती है वह उसकी भवन की, भवनों की छतों पर बिछलती है, बिछती है। तो ऐसे उस अलका के बाह्य उद्यान में ही शंकर भी निवास करते हैं, ऐसा यक्ष कहता है। बाह्योद्यान की व्याख्या करते हुए पूर्ण सरस्वती कहते हैं कि जो गन्धमादन पर्वत है वही अलका का बाह्योद्यान है, कोई अलग से पार्क उपवन नहीं बनाया गया है। गन्धमादन पर्वत ऐसा है कि उसमें इतनी सुंदर वनस्पतियाँ, इतने सुगंध से भरे हुए फूलों के पेड़ हैं कि गन्धमादन उसका नाम है। महाभारत में, पुराणों में गन्धमादन पर्वत का खूब वर्णन किया गया है। पूर्ण सरस्वती ने तो विष्णु पुराण का साक्ष्य दिया है। विष्णु पुराण को उन्होंने बहुत उद्धृत किया है, अन्य पुराणों को भी उद्धृत करते हैं और विष्णु पुराण को तो ऐसा उन्होंने आत्मसात कर रखा है कि मेघदूत में बार बार विष्णु पुराण का उल्लेख वे करते हैं। वैष्णव परंपरा के स्वयं भी हैं चूँकि। तो वनम चैत्ररथम पूर्वम दक्षिणम गंधमादनम, पूर्व में चैत्ररथ वन है और दक्षिण की तरफ़ गंधमादन है, ऐसा विष्णु पुराण में हिमालय के वर्णन में आता है। और गंधमादन पर्वत के और भी प्रसंग कालिदास से भी देते हैं पूर्ण सरस्वती। कुमार संभव में तो गंधमादन का पर्वत, गंधमादन पर्वत का वर्णन है ही। पूरे अष्टम सर्ग में हिमालय का जो अद्भुत सौंदर्य है, वहाँ गंधमादन है। त्वामिव स्थितवती उपस्थिता गंधमादन वनांत देवता। वन है गंधमादन, उस पहाड़ पर पूरा बगीचा खिला हुआ है, तो वन देवियाँ तो वहाँ होंगी। तो तुम यहाँ ठहरी रह गई हो तो गंधमादन की वन देवी तुम्हारे पास आ गई, तुम्हारी सपर्या करते हुए, यह उन्होंने कहा। पद्म भेद पिशुना शिशेविरे गंधमादन वनांत मारुता। गंधमादन पर्वत पर जो तरह तरह के कमल खिले हुए हैं सुगंधित, उनको, उनकी सुवास को ढोती हुई हवाएँ सेवा कर रही हैं, ऐसा कहा है। विक्रमोर्वशीयम में भी वही गंधमादन है, गंधमादन पर विहार करने जाता है पुरूरवा। तो गंधमादन कालिदास के स्वप्नों का उपवन है, पहाड़ है, उसमें जो उपवन है वह एक तरह से स्वप्न का लोक है कालिदास के लिए। स्वयं भी घूमे हैं वहां, खूब हिमालय पर घूमे हैं, कैलाश तक गए हैं कालिदास, सब वहां का देखा हुआ उनका, और उनके मानस में बसा हुआ है एक गंधमादन। बाल प्रबोधनीकार कहते हैं, बाह्योद्यान स्थित हर्षिरस चंद्रिका धोत हर्म्या इस विशेषण के द्वारा।
कालिदास, अलका का जो पुरांतर व्यावर्तकत्व है, वैलक्षण्य उसका है। अन्य नगरों से वह विलक्षण है, अनूठी, अनोखी ही नगरी है, अलबेली ही नगरी है। ऐसा गर्व के साथ कहता है, अपनी धरती, अपनी जन्मभूमि के लिए कैसा गर्व उसके भीतर है कि अन्य कोई नगर उसकी तुलना नहीं कर सकता। अद्वितीयता उसकी क्यों है? क्योंकि शंकर गन्धमादन लगा हुआ है अलका से, एकदम सटा हुआ है और उस पर तो शंकर विराजमान है। वहाँ से निकलती हुई चांदनी अलका नगरी में आती है, तो अद्भुत नगरी है और यहीं तो शिव हैं। इसलिए यह जो यात्रा मेघ की है, वह शिव तक पहुँचने की भी यात्रा बन जाती है। उस अलका नगरी में तुमको जाना है और वहीं से फिर शिव के दर्शन तो तुमको होंगे ही। शिव तक तो ले ही गए उसको। और मणिपुर चक्र में आरोहण जब हो रहा है तो उस समय सोपान बन गया है बादल, ऐसा पूर्व मेघ के अंतिम पद्यों में वर्णन करते हैं। तो यह जो यात्रा है षट चक्रों की, उसमें मेघ ऐसा ज्ञान पुरुष है जो सोपान बनता है, भीतर का जो ज्ञान पुरुष है उसका भी प्रतीक वह बन जाता है। यह भौगोलिक स्थिति में अलका है, एक शहर नगर है, छोटा सा सुंदर नगर है, गन्धमादन पर्वत है, वह भी पर्वत है। पुराणों में, महाभारत में, कालिदास के साहित्य में गन्धमादन पर्वत खूब वर्णित है और कैलाश पर्वत है। यह सारा भूगोल तो है ही। इस भूगोल में जो सारी सृष्टि का चक्र चैतन्य समाया हुआ है वह भी है। और इस भूगोल के द्वारा जो यात्रा है, भीतर की यात्रा, बाहर की यात्रा, भीतर के षट चक्रों की यात्रा और बाहर शिव तक पहुँचने की जो यात्रा, कैलाश धाम की जो यात्रा जहाँ शंकर हैं, भीतर की बाहर की दोनों यात्राएँ साथ साथ चलती हैं, दोनों समानांतर गामिनी बन जाती हैं। यह कालिदास मेघदूत में करते हैं। गंतव्या, टीकाकार कहते हैं कि गंतुम अर्हा इति गंतव्या, गमन के योग्य है, वहाँ जाना ही चाहिए। ऐसा योग्यता और औचित्य बताते हुए यक्ष के मुंह से कालिदास यह कहना चाह रहे हैं कि तत्र गमनार्हत्वेन त्रिवर्ग फलावाप्तिर्ध्वन्यते। गमनार्हा वह नगरी है, जरूर जाना ही चाहिए। जैसे तीर्थ स्थान के लिए कहा जाता है कि वहां तो जाना ही चाहिए, तो वह गंतव्य है तुम्हारे लिए, वहां तुमको जाना ही चाहिए। मेरा अनुरोध स्वीकार करके तुमको जाना है, ऐसी बात नहीं है।
वैसे ही तुमको जाना ही चाहिए। इसलिए कह रहा हूँ कि मेरा काम भी वहाँ होगा और तुम्हें तो वैसे ही जाना ही चाहिए। तो किसी भी साधक को अवान्तर भाव से यह काम भी वह निपटा दे और उसका गंतव्य भी वास्तव में वही है, जहाँ शिव है और जहाँ अपनी साधना की यात्रा में उसको वैसे भी पहुँचना ही है। तो मार्ग में मेरा काम भी यह कर देना, लेकिन तुम्हारे लिए गंतव्य तो वही है, क्योंकि वहाँ पहुँच करके ही त्रिवर्ग फल प्राप्ति तुमको होगी। धर्म, अर्थ और काम तीनों ही फल तुम्हें मिलेंगे, क्योंकि वहाँ पर साक्षात नटराज कलागुरु शंकर विराजमान हैं। उनका जब तांडव होगा तो वह भी तुम देखोगे, उनकी सारी लीला भी देखोगे और उनका दर्शन वह भी धर्म और मुक्तिदायक भी होगा ही। यह यक्ष का अंतर्निहित आशय इसमें लगता है। और यक्षेश्वराणाम में बहुवचन है। रसदीपिनीकार कहते हैं कि गौरव या सम्मान का भाव इससे सूचित होता है। कुबेर की नगरी है ऐसा नहीं कहा है, यक्षेश्वरों की वह नगरी है। वैकल्पिक अर्थ फिर इससे निकलता है। यक्षेश्वर को बहुवचन में जो रखा है, यक्षेश्वर तो कुबेर हैं, सम्मान के लिए बहुवचन का प्रयोग किया वह ठीक है। कुबेर देवता के लिए बहुवचन कर दिया है, सम्मान के लिए जैसा करते ही हैं। किसी भी व्यक्ति के सम्मान के लिए तुम न कहकर आप कहते हैं और आप तो बहुवचन में क्रिया के साथ आता ही है। लेकिन टीकाकार वैकल्पिक विग्रह यक्षेश्वर का करते हैं। यक्षाश्च ते ईश्वराश्च तेषाम यक्षेश्वराणाम वसति ही गंतव्या, ऐसा अर्थ हो जाता है। यह भी अर्थ उचित है। तो यक्षों की और ईश्वर की जो बसती है, वसति है, यह अर्थ हो जाता है। ईश्वर तो शिव ही हैं, यक्ष तो रहते ही हैं अलका में, यक्षों का निवास, यक्षों का निवास वह है, यह तो है ही। लेकिन ईश्वर की भी बस्ती वह है, ऐसा अर्थ यहाँ पर निकलता है। तो ईश्वर तक पहुँचने की यात्रा फिर मेघ मेघ की यात्रा बन जाती है। यहीं पर समाप्त करते हैं। आगे यह यात्रा जारी रहेगी। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।